Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Indian Polity के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा 12वां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अगस्त महीने के Indian Polity के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article national legal service authority यानी कि नालसा के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस यू यू ललित ने ये कहा कि हर पुलिस स्टेशन में पूरे देश में एक डिस्प्ले बोर्ड होना चाहिए जहां पर इस इंफॉर्मेशन को पब्लिश किया जा सके कि हर व्यक्ति किस प्रकार से लीगल एड अवेल कर सकता है। अगर उसके पास लॉयर नहीं है, लीगल एडवाइस नहीं मिल रही है, तो वो कैसे उसे पा सकता है। देखिए, हमारे डीपीएसपी में एक आर्टिकल है, आर्टिकल 39, उसका एक हिस्सा है 39 ए, उसमें फ्री लीगल एड देने की बात की गई है। उसी दिशा में काम करते हुए नालसा का गठन किया गया था 1987 में, जिसके लिए लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट आया था। पर्पस यही था कि लोगों को फ्री लीगल सर्विस दी जाए, जो Society का वीकर सेक्शन है, जिसके पास में भी पैसे ना हो और वो लीगल सर्विसेज अफोर्ड ना कर पाए, सभी लोग जस्टिस अवेल कर सकें, किसी इकोनॉमिक या अदर डिसेबिलिटी की वजह से उन्हें वो डिनाई ना किया जाए, यही उद्देश्य है इसका। न्यायदीप ऑफिशियल न्यूज़ लेटर है नालसा का, जहां पर वो अपनी सारी जानकारियां देते हैं। नालसा ही लोक अदालत कंस्टिट्यूट करवाता है, जहां पर मुद्दों को एमिकेबली यानी कि सर्वसम्मति से सुलझाने का प्रयास किया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो इस एक्ट का सेक्शन 3 क्लॉज 2 ये कहता है कि chief justice of India patron in chief होंगे, यानी कि उन्हीं के गाइडेंस में नालसा वर्क करेगा, और जो सेकंड सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो इसके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन होंगे। स्टेट में भी ये अथॉरिटी होती है जिसे स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी कहा जाता है। ये नालसा के जो डायरेक्शन एंड पॉलिसीज हैं उनको स्टेट में इंप्लीमेंट करता है, यानी कि फ्री लीगल सर्विस देता है और राज्यों में लोक अदालत गठित करता है। स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी, इसे हेड किया जाता है ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट के उस राज्य में होते हैं उनके द्वारा। डिस्ट्रिक्ट्स में भी ऐसी अथॉरिटीज होती हैं जिन्हें कहा जाता है डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी। ये राज्यों में नालसा के जो भी प्रोग्राम्स हैं उनको इंप्लीमेंट करते हैं। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का कॉम्प्लेक्स होता है वहीं पर सिचुएटेड होता है, और जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं वही इसे चेयर भी करते हैं। इस संबंध में एक प्रश्न Prelims 2013 में पूछा गया था। दो स्टेटमेंट थे आपके सामने। पहला यह था कि नालसा का ऑब्जेक्टिव है फ्री और कॉम्पिटेंट लीगल सर्विस प्रोवाइड करवाना वीकर सेक्शन जो Society का है उसे इक्वल अपॉर्चुनिटी के बेसिस पे। दूसरा स्टेटमेंट था कि ये गाइडलाइंस इशू करता है स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी के लिए ताकि वो लीगल प्रोग्राम्स और स्कीम को पूरे देश में इंप्लीमेंट करें। दो के दोनों ही स्टेटमेंट यहां पर सही हैं और जवाब है C, both 1 and 2 are correct. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सबकी योजना सबका विकास कैंपेन के बारे में है। देखिए, जब भी ग्राम पंचायतें बनती हैं तो ग्राम पंचायतों के पास एक अधिकार होता है आर्टिकल 243 जी के तहत। उनसे कहा जाता है कि आप अपनी ग्राम सभा में, ग्राम पंचायत में किस प्रकार के इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना चाहते हैं उसका एक खाका तैयार करके दीजिए।
वो खाका अच्छी तरीके से बने, उसमें सभी की भागीदारी हो, इसी उद्देश्य से ये इनिशिएटिव लिया गया था। It was a kind of campaign जिसे मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने स्टार्ट किया था 2 अक्टूबर 2020 से 31 जनवरी 2021 के बीच के लिए। उद्देश्य ये था कि ग्राम पंचायतों की मदद की जाएगी कि वो एक कन्वर्जेंट और होलिस्टिक ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान बनाएं और ये देखें कि क्या इंफ्रा गैप है उनके एरिया में जिसे हम सही कर सकते हैं। कई सारे काम इसमें करने थे इस इनिशिएटिव में कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं और इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हम उन्हें स्ट्रेंथन करें, एविडेंस बेस्ड असेसमेंट किया जाए, जो भी अधिकार दिए गए हैं। देखिए शेड्यूल 11 में 29 सब्जेक्ट्स हैं जो ग्राम पंचायतों को दिए जा सकते हैं जिसपे वो काम करें, तो उनमें क्या काम किया जा सकता है इसका बढ़िया से असेसमेंट किया जाए। जो स्कीम्स और फाइनेंसेस लोगों के लिए हैं उनका पब्लिक डिस्क्लोजर हो, इंक्लूसिव, पार्टिसिपेटरी और एविडेंस बेस्ड प्लान तैयार किया जाए। ये इसका उद्देश्य था। और ये बात तो मैंने आपको बता दी कि आर्टिकल 243 जी में ग्राम पंचायतों को मैंडेट किया गया है कि वो एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए प्लान बनाएंगे जो कॉम्प्रिहेंसिव हो और सभी लोगों का उसमें पार्टिसिपेशन हो, जो कि इसके पहले जो स्कीम्स चल रही हैं सेंट्रल मिनिस्ट्रीज की या डिपार्टमेंट्स की उनके साथ कन्वर्ज करता हो, ये नहीं कि आप एकदम अलग से प्लान बना रहे हो जिसे हाइपोथेटिकली हो उसे पूरा ही ना किया जा सकता, ऐसा प्लान आपको नहीं बनाना है।
आर्टिकल फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स के बारे में है। कैबिनेट ने अभी कंटिन्यूएशन अप्रूव किया है, किसका? 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स का। ये आने वाले और 2 सालों तक अपना काम करते रहेंगे। अगर ये आगे और 2 साल काम करेंगे तो खर्चा भी आएगा ना। 1572 करोड़ रुपए का आउटले भी तैयार किया गया है इस खर्च को बियर करने के लिए। अब मामला है क्या, देखिए दिसंबर 2012 में एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ था, निर्भया रेप केस। उसके बाद गवर्नमेंट ने वादा किया था कि वो रेप के केसेस में स्पीडी ट्रायल को लेकर ध्यान देंगे, एक्सपीडिशियस ट्रायल किए जाएंगे और जो भी अपराधी हैं उन्हें जल्दी से जल्दी सजा दी जाएगी। अगर ऐसा करना है तो हमें स्पेशल कोर्ट की आवश्यकता होगी, क्योंकि अगर वो नॉर्मल जुडिशियल प्रोसेस में अटके तब तो लंबे खिंच जाएंगे। फर्दर जो पोक्सो के मामले होते हैं, फुल फॉर्म है protection of children from sexual offences, इनमें भी एक्सपीडिशियस ट्रायल की आवश्यकता होती है। इसी उद्देश्य से अक्टूबर 2019 में सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को लॉन्च किया गया। स्कीम का उद्देश्य वही था जो उन्होंने वादा किया था, रेप केसेस और पॉक्सो के मामलों को एक स्पेशल कोर्ट हैंडल करेगी। इसके लिए 1000 से ज्यादा स्पेशल कोर्ट्स बनाए गए। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब राज्यों को भी अपना हिस्सा देना होगा। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपना हिस्सा देगी that will come from Nirbhaya fund. इस स्कीम को लॉन्च किया गया है और जो स्पेशल कोर्ट्स इसमें सेटअप किए जाएंगे that will be part of national mission for safety of women. इसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के द्वारा, जो कि ministry of law and justice के तहत काम करते हैं। फीचर्स ये हैं
कि ये कोर्ट्स आगे भी काम करते रहेंगे कि नहीं, ये एक्सटर्नल इवैल्यूएशन पर डिपेंड करेगा। अगर हमें आवश्यकता है इन कोर्ट्स की आगे भी तो ये कंटिन्यूड रहेंगे, नहीं तो इन्हें बंद कर दिया जाएगा। इस स्कीम में कोई परमानेंट इंफ्रा डेवलप नहीं किया जाएगा। अगर कोई प्रीमाइस ऑलरेडी अवेलेबल है जो कोर्ट का है वहीं पर, तो फिर वहीं पर स्पेशल कोर्ट रन करेगा। अगर नहीं है तो लीज पे हम कोई प्रीमाइस ले लेंगे। कंपोजिशन में एक जुडिशियल ऑफिसर और सात स्टाफ होगा। अगर स्टाफ की कमी है तो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे हायर भी किया जा सकता है स्टाफ को इस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए। रिटायर्ड जुडिशियल ऑफिसर्स की भी मदद ली जा सकती है जहां भी रिक्वायर्ड हो। इस स्कीम में जहां हम एक हज़ार से ज्यादा स्पेशल कोर्ट्स की बात कर रहे हैं, 389 केवल पोक्सो के मामलों को हैंडल करेंगे। उम्मीद ये की जाती है कि एक फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट तीन महीने में कम से कम इकतालीस से बयालीस केसेस डिस्पोज करेगा और एक साल में नॉर्मली 165 केसेस ही हैंडल करेंगे। अगर ऐसा करते हैं तो डेफिनेटली इन ट्रायल्स में स्पीड आ जाएगी। हमारा next article e prison project के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अभी एक फाइनेंशियल असिस्टेंस ग्रांट किया है 99.49 करोड़ रुपीस का, जिसके माध्यम से स्टेट और यूटीज में ई प्रिजन प्रोजेक्ट को बढ़ावा दिया जाएगा। क्या है ये ई प्रिजन प्रोजेक्ट? इसमें है ये कि जो प्रिजन की फंक्शनिंग है, जेल जैसे काम करता है, हम उसमें ऑटोमेशन लेकर आए, कंप्यूटराइजेशन करें, जो डेटा वगैरह हो वो ऑनलाइन ऑपरेशनल मोड में अवेलेबल हो। जो ई प्रिजन डेटा होगा उसमें हम इंटीग्रेट कर देंगे जो पुलिस का मैकेनिज्म है उसे, कोर्ट सिस्टम को, जो भी स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में उन सभी लोगों को। ई प्रिजन एप्लीकेशन सूट यानी एक प्रकार का ऑनलाइन एप्लीकेशन, इसे डेवलप किया गया है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा, जो कि ministry of electronics and IT के तहत काम करती है। जो ये पूरा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा, यहां पर आप जो भी लोग जेल में बंद हैं उनके बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। जेल कैसे फंक्शन कर रहा है उसकी जानकारी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। प्रिजन में कौन से ऑफिशियल्स काम कर रहे हैं उनकी भी जानकारी मिल जाएगी। यहां पर आप अगर किसी व्यक्ति से मिलना चाहते हैं जो कि जेल में है तो ऑनलाइन विजिट रिक्वेस्ट भी डाल सकते हैं। आपको कोई समस्या है तो ग्रीवांस रिड्रेसल की भी बात कर सकते हैं। कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। एक फीचर है ई प्रिजन एम आई एस। यहां पर एम आई एस का फुल फॉर्म है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। इसका इस्तेमाल किया जाएगा जो day to day regular activities हैं उसके लिए, जिसकी जानकारी वहां पर ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएगी। एक है national prison information portal. It is a kind of portal, नाम से स्पष्ट है। ये एक सिटीजन सेंट्रिक पोर्टल है जहां पर आपको डेटा वगैरह दिख जाएगा स्टैटिस्टिकल फॉर्म में कि देश में कौन से जेल किस स्थिति में है। फर्दर विजिटर्स अपनी ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं अगर वो किसी से मिलना चाहते हैं थ्रू दिस पोर्टल, और कोई प्रॉब्लम है तो उससे भी वो वहां पे सबमिट कर सकते हैं। कारा बाजार एक और इसका हिस्सा है। ये काला बाजार नहीं है, कारा बाजार है जो कि कारागार से संबंधित है। देखिए, कई सारे लोग जो जेल में होते हैं वो कुछ कुछ एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं।
कई सारे प्रोडक्ट्स तैयार किए जाते हैं, मैन्युफैक्चर किए जाते हैं, तो उन प्रोडक्ट्स को शोकेस किया जाएगा इस पोर्टल के माध्यम से, जिसे लोग खरीद पाएंगे। हमारा next article India internet governance forum के बारे में है। इसके पहले कि हम इस आर्टिकल पर आगे बढ़ें, मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंटरनेट गवर्नेंस का मतलब क्या होता है। देखिए, इंटरनेट गवर्नेंस जो है वो गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर और सिविल Society, इनके द्वारा तैयार किया गया कुछ ऐसा, आप शेयर कह लीजिए, नॉर्म्स, रूल्स और प्रिंसिपल्स होते हैं। ये ऐसे नॉर्म्स, रूल्स एंड प्रिंसिपल्स होते हैं जो इंटरनेट के यूज और उसकी एप्लीकेबिलिटी को निर्धारित करते हैं। तो आम बोलचाल की भाषा में आप ऐसे समझिए कि इंटरनेट गवर्नेंस कुछ नॉर्म्स, रूल्स और प्रिंसिपल्स हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि इंटरनेट कैसे इस्तेमाल किया जाएगा और उस संबंध में क्या पॉलिसी होनी चाहिए। समझ में आ गया? तो देखिए, ऐसा ही एक फोरम है जो यूनाइटेड नेशंस रन करता है। ये उसका आप इंडिया एडिशन कह लीजिए। ये kind of policy discussion platform है। सभी एंटिटीज यहां पर आएंगी। कौन-कौन आएगा? गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर और सिविल Society आपस में बातचीत करेंगे और डिस्कस करेंगे कि क्या पॉलिसी होनी चाहिए इंटरनेट से रिलेटेड। ये जो पूरा फोरम है, ये देखिए 20 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है डिस्कशन वगैरह। Mode of engagement multi stakeholder होगा, जैसे मैंने बता दिया कई सारे स्टेक होल्डर्स होंगे। ये पहला सेशन होगा आईआईजीएफ का, जो अक्टूबर 2021 में स्टार्ट हो रहा है। पब्लिक पॉलिसी इश्यूज जो इंटरनेट से जुड़ा हुआ है वही डिस्कस करेंगे। थीम होगी inclusive internet for digital India. IGF जो यूनाइटेड नेशंस का है उसकी बात कर रहे हैं। ये भी multi stake holder governance group है, कई सारे स्टेक होल्डर्स यहाँ भी आते हैं, वो भी ग्लोबल लेवल पे इंटरनेट का कैसे यूज होगा इस संबंध में पॉलिसी मेकिंग के लिए डिबेट एंड डिस्कशंस वगैरह करते हैं। इसका ओरिजिन देखिए 2006 का है। इसकी पहली मीटिंग 2006 में हुई थी, उसके बाद से हर साल मीटिंग होती है। ये इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो यूएन का जो ऑफिस है स्विट्जरलैंड के ग्लैंड जिनेवा में, ग्लैंड में नहीं, जिनेवा में, वहां पर है। फंडिंग जो है आईजीएफ की वो एक्स्ट्रा बजटरी ट्रस्ट फंड है, ट्रस्ट फंड अकाउंट है जो यूएन का, जिसे मैनेज किया जाता है यूएन देसा के द्वारा, United Nations Department of Economic and Social Affairs, वहीं से इसका खर्चा उठाया जाता है। हमारा next article inner line permit के बारे में है, देख लीजिए यहां पर है। ओके, लद्दाख एडमिनिस्ट्रेशन ने अभी ये कहा है कि जो बॉर्डर एरियाज में कुछ प्रोटेक्टेड रीजन्स थे जहां पर जाने के लिए इनर लाइन परमिट रिक्वायर्ड होता था, उसे स्क्रैप कर दिया है ताकि वहां पर टूरिज्म और बढ़े। तो क्या होता है inner line permit? Inner line permit is a kind of travel document जो आपको चाहिए अगर आप कुछ प्रोटेक्टेड रीजन्स में जा रहे हैं तो। नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड, यहां पर जाने के लिए आपको इनर लाइन परमिट की रिक्वायरमेंट होती है ताकि वहां पर जो लोकल कम्युनिटीज हैं, उनका जो कल्चर है, उनका जो रहन सहन है, उसमें हस्तक्षेप ना हो।
इसमें आप कब तक रुकने वाले हैं और कौन-कौन से एरियाज में जा सकते हैं उसका पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया रहता है। जो आईएलपी है वो स्टेट गवर्नमेंट जहां पर ये लागू होता है वहीं पर दिया जाता है, वही उसे जनरेट करते हैं। ऑनलाइन और इन पर्सन दोनों ही मोड में आप अवेल कर सकते हो। वैसे देखिए, जो इनर लाइन परमिट का मामला है ये ब्रिटिशर्स के जमाने का है। वो Bengal eastern frontier regulation act 1973 लाए थे। उनका उद्देश्य ये था कि कुछ एरियाज में वो जो इंडियंस हैं उनकी एंट्री को रिस्ट्रिक्ट कर दें ताकि वहां के इकोनॉमिक रिसोर्सेज को वो फ्रीली एक्सप्लॉइट कर सकें और इंडियन ट्रेडर्स वहां ना जा सकें। 1950 में जब देश उसके पहले 1947 में आज़ाद हो गया तो 1950 में जो यहाँ पे टर्म था ब्रिटिश सब्जेक्ट, उसे रिप्लेस करके कह दिया गया सिटीजन्स ऑफ India. मतलब साफ था, जो भी नॉन नेटिव्स हैं जो बाहर से आएंगे उस जगह पे उन्हें परमिट चाहिए होगा। अभी तो मामला ये था, अब यहाँ एक्सप्लॉयटेशन का मामला नहीं रह गया था, अब मामला ये था कि जो इंडिजिनियस ट्राइबल कम्युनिटीज हैं हम उनके इंटरेस्ट को सिक्योर करें। हमारा next article parliamentary committee on official language के बारे में है। यूनियन मिनिस्टर ऑफ होम ने अभी थर्टी सिक्स मीटिंग को चेयर किया है, parliamentary committee on official language से जुड़ा हुआ। इस कमेटी की बात करें तो इस कमेटी को 1976 में सेटअप किया गया था। इस्तेमाल किया गया था ऑफिशियल लैंग्वेजेस एक्ट 1963 के सेक्शन 4 का। मैंडेट ये है कि ये देखें कि हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज के पर्पस से इस्तेमाल किए जाने को लेकर क्या प्रोग्रेस हुई है। आप इसको रिव्यू करिए, क्योंकि ये जिम्मेदारी है गवर्नमेंट की कि वो इसके लिए वर्क करें। ये कमेटी इसे रिव्यू करती है और इस संबंध में कुछ रिकमेंडेशंस प्रेसिडेंट को सौंप देती है। अब प्रेसिडेंट उन रिकमेंडेशंस का क्या करेंगे, उनके पास तो बहुत सारे काम हैं, तो वो चुपचाप उस रिपोर्ट को उठा के पार्लियामेंट के सामने रख देते हैं। कहते हैं आप लोग खाली बैठे हो, आप इसको देख लो, हमारे पास तो बहुत सारा काम है। उसके बाद वो जो रिपोर्ट है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास चली जाती है कि आप लोग भी देख लो, हम अकेले काहे देखें। जो मेंबर्स होते हैं कमेटी के, अब उसकी बात करते हैं तो 30 मेंबर होंगे, जिसमें से 20 होंगे लोकसभा के और 10 होंगे राज्यसभा के। चेयरमैन जो कमेटी के मेंबर्स होते हैं वो आपस में चुन लेते हैं। एक प्रथा है कि जो यूनियन होम मिनिस्टर है उन्हें ही चेयरमैन बना लो। समय समय पर यही चलता रहा है, तो यही चल रहा है।
आर्टिकल किसी कैबिनेट मिनिस्टर को अरेस्ट करने के प्रोसीजर के बारे में है। अब अगर ये कॉन्टेक्स्ट है मतलब कोई अरेस्ट हुआ होगा। बिल्कुल, राज्यसभा से यूनियन मिनिस्टर हैं नारायण राणे, उनको अभी हाल ही में अरेस्ट किया गया है because उन्होंने महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे जी के खिलाफ एक इंसल्टिंग स्टेटमेंट दिया था जहां पर वो उन्हें स्लैप करने की बात कह रहे थे। अब देखिए, किसी यूनियन मिनिस्टर को अरेस्ट करने का प्रावधान क्या होता है। अगर पार्लियामेंट सेशन में नहीं है तो एक कैबिनेट मिनिस्टर को लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज अरेस्ट कर सकती हैं अगर उनके खिलाफ कोई क्रिमिनल केस हो तो। सेक्शन 22 ए है इस बारे में, जो rules of procedures and conduct of business जो राज्यसभा का है उससे संबंधित है। उसमें यह कहा गया है कि अगर किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को गिरफ्तार किया जा रहा है
यहां पर इस केस में वो राज्यसभा से बिलोंग करते हैं, तो पुलिस, जज या मजिस्ट्रेट को इस बारे में राज्यसभा के चेयरमैन को जानकारी देनी होगी और यह भी बताना होगा कि उन्हें किस कारण से गिरफ्तार किया गया है, किस जगह पे गिरफ्तार किया गया है, जो भी अप्रोप्रिएट तरीका है बताने का उसका इस्तेमाल किया जाएगा। एक बार चेयरमैन को इस बारे में जानकारी मिल गई तो उनसे उम्मीद की जाएगी कि वो ये जानकारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो हैं उनको दें। अगर वो सिटिंग में है तो, अगर वो सिटिंग में नहीं है तो उनसे ये उम्मीद की जाती है कि वो इस बारे में जानकारी को पब्लिश कर देंगे जो मेंबर्स के संबंध में इंफॉर्मेशन बुलेटिन वो हाउस पब्लिश करता है उसमें। तो ये तो काम हो जाएगा चेयरमैन का। अगर पार्लियामेंट सेशन में है तब का क्या प्रावधान है? जैसे अभी तक जो हम बात कर रहे थे that was about कि पार्लियामेंट सेशन में नहीं है। अगर पार्लियामेंट सेशन में है तो जो दोनों ही हाउस के मेंबर हैं उन्हें सेम इम्यूनिटी मिलती है, मतलब अलग-अलग नहीं है, इक्वल राइट्स हैं। वो क्या है? सेक्शन 135 है सिविल प्रोसीजरल कोड का, जिसमें यह कहा गया है कि अगर उनके खिलाफ कोई सिविल मामला है तो उन्हें अरेस्ट से फ्रीडम होगी। ऐसा नहीं कि वो हमेशा नहीं हो सकते अरेस्ट। ये फ्रीडम जो हाउस है उसके कंटिन्यूएंस के 40 दिन पहले और 40 दिन बाद तक होगा। जो ये प्रिविलेज है अरेस्ट से फ्रीडम को लेकर, ये क्रिमिनल ऑफेंसेस में नहीं है। ठीक है, कोई ऐसा विवाद है जो सिविल मामलों में आता है तो फिर छूट मिलेगी, लेकिन अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जाके किसी का मर्डर कर दे तब किसी भी प्रकार का कोई इम्यूनिटी उसे नहीं मिलेगी। फर्दर अगर प्रिवेंटिव डिटेंशन का मामला है, प्रिवेंटिव डिटेंशन समझते हैं ना, मतलब किसी व्यक्ति को अपराध करने से रोकने के लिए गिरफ्तार कर लेना, उसमें भी ये जो 40 दिनों वाली इम्यूनिटी है वो नहीं दी जाती। हमारा next article north eastern region district index के बारे में है। Niti Aayog ने इसका पहला एडिशन रिलीज किया है, north eastern region district SDG index और डैशबोर्ड 2021। Niti Aayog ने इसे डेवलप करने के लिए कोलैबोरेट किया है डोनर के साथ, यानी कि ministry of development of north eastern region. ये इंडेक्स डेवलप किया गया है, कुछ टेक्निकल इनपुट्स लिए गए हैं यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के भी, ठीक है। पर्पज यही है कि हम देख सकें कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जो भी स्टेट्स हैं उनमें जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी परफॉर्मेंस क्या है, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको अचीव करने को लेकर। इसमें 8 स्टेट्स इंक्लूड किए गए हैं, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा। Niti Aayog का जो एसडीजी इंडिया इंडेक्स है उसी पर बेस्ड है ये इंडेक्स भी। इंडिकेटर्स 84 हैं, 15 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को ये कवर करते हैं जिनमें 50 टारगेट्स ऑलमोस्ट हैं। रैंकिंग की बात करें तो सिक्किम का जो ईस्ट सिक्किम डिस्ट्रिक्ट है वो है नंबर 1 पे, उसके बाद नंबर आया डिस्ट्रिक्ट गोमती और नॉर्थ त्रिपुरा का। ये दोनों देखिए एक साथ सेकंड पोजीशन पर आए हैं।
103 डिस्ट्रिक्ट जो हैं उनमें से 64 डिस्ट्रिक्ट को फ्रंट रनर कैटेगरी में डाला गया है और 39 को परफॉर्मर कैटेगरी में। एस्पेरेंट या फिर अचीवर की कैटेगरी में कोई भी नहीं गया है। सिक्किम और त्रिपुरा के सभी डिस्ट्रिक्ट फ्रंट रनर कैटेगरी में ही है।
हमारा अगला आर्टिकल है सिनेमेटोग्राफी अमेंडमेंट बिल 2021। Recently information and broadcasting ministry ने एक ड्राफ्ट रिलीज किया है सिनेमेटोग्राफी अमेंडमेंट बिल 2021 का पब्लिक फोरम पे, ताकि ओपिनियन जानी जा सके पब्लिक की। इसके पहले सिनेमेटोग्राफी एक्ट 1952 हुआ करता था, अब उसको अपडेशन की ज़रूरत है। अब इससे कुछ इंपॉर्टेंट शब्द हैं जो हमें जानने की ज़रूरत है। पहला है सेंसरशिप, और सिनेमेटोग्राफी में सेंसरशिप क्यों रेलेवेंट है? तो आपको पता है सेंसरशिप का मतलब ये है कि ऑफिशियल पॉइंट ऑफ व्यू से प्रोहिबिट करें या रिस्ट्रिक्ट करें किसी एक्सप्रेशन को। अब वो एक्सप्रेशन क्या है? वो फिल्म भी हो सकती है, किताबें भी हो सकती हैं, या फिर टीवी पे दिखाने वाला कोई शो भी हो सकता है। कोई ऐसा शो जो कि पॉलिटिकल, सोशल या मॉरल ऑर्डर को थ्रेटन कर सकता है, गड़बड़ा सकता है, ऐसे शो को सेंसर करने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे शो को रिस्ट्रिक्ट या प्रोहिबिट भी कर सकते हैं, और इसीलिए ज़रूरी है सेंसरशिप करना। अब सेंसरशिप जो इम्पोज करी जाती है वो कौन-कौन इम्पोज कर सकता है? वो कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी भी कर सकती है, लोकल या नेशनल, रिलीजियस बॉडी हो गई, या फिर कोई पावरफुल प्राइवेट ग्रुप है, वो भी सेंसरशिप को इम्पोज कर सकते हैं। इससे बात आ जाती है सेंसरशिप, सिनेमेटोग्राफी की सेंसरशिप इंपॉर्टेंट क्यों है? पहली बात तो आप ये खुद समझिए, जो पिक्चरें होती हैं, फिल्म्स जो होती हैं, वो आम आदमी के जीवन पर बहुत गहरा असर डालती हैं, बहुत इन्फ्लुएंशियल होती हैं। मास मीडिया में अगर सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल कुछ है तो वो है पिक्चर। कितने बच्चे जो हैं वो कोई गलत चीज़ पिक्चरों में देखते हैं, कोई गलत प्रैक्टिस देखते हैं तो उसको अपनी लाइफ में उतार लेते हैं। जैसे smoking is one of them. Smoking एक गजब का एग्जाम्पल है। आप कभी अपने फेवरेट एक्टर को अगर स्मोक करते देखते हैं तो बहुत से लड़के तो स्मोकिंग उसी चीज़ को देख के शुरू कर देते हैं। इस वजह से हमें समझ में आता है कि यहाँ पर सेंसर करना ज़रूरी है। इसलिए आप देखेंगे अगर शराब पी जाती है या फिर सिगरेट पी जाती है तो नीचे लिखा रहता है smoking is injurious to health, इस तरीके से। और ये कब हुआ? सुप्रीम कोर्ट का एक केस था 1970 का, K A Abbas versus Union of India में। दूसरा आप देखें एक्शन, स्पीच या साइट है। मान के चलिए बहुत ज़्यादा ब्लड शेड या फिर खून बहाने वाला, बहुत ज़्यादा टॉर्चरस सा सीन दिखाया जा रहा है या मर्डर करते हुए दिखाया जा रहा है या फिर कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई जा रही हैं जिससे ब्रूटैलिटी प्रिवेल होगी Society में, या फिर कुछ ऐसी स्पीच बोली जा रही है जिससे थ्रेटन कर सकते हैं आप किसी पर्टिकुलर व्यक्ति विशेष के लिए या फिर कोई धर्म विशेष के लिए कोई स्पीच आप यूज़ करते हैं पिक्चर्स में, तो ये सारी चीज़ें भी सेंसर करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपकी जो पीस एंड हार्मनी है कंट्री की उसको डिस्टेबलाइज कर सकते हैं, थ्रेटन कर सकते हैं। इसीलिए इसके प्रायर एग्जामिनेशन ज़रूरी है पिक्चर्स का। और ये चीज़ कहाँ से आई? ये चीज़ आई आपकी S Rangarajan etcetera versus P Jagjivan Ram 1989 के केस से। तो इससे हमें समझ में आ गया कि पिक्चरों को सेंसर करना क्यों ज़रूरी हो जाता है।
अब ये जो नया बिल आया है, ये जो ड्राफ्ट है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं? सबसे पहली चीज़ बताई गई है, पहला प्रोविजन है कैटेगरी ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन में जो उम्र होती है, जो एज होती है, उनको चेंज करने की बात करी गई है। आपको मालूम है एक होता है रिस्ट्रिक्टेड टू पब्लिक एग्जीबिशन जिसको आप यू कैटेगरी कहते हैं, फिर एक यू ए होता है जिसमें पेरेंटल गाइडेंस होना चाहिए, 12 साल से ऊपर का अगर कोई बच्चा है तो पेरेंटल गाइडेंस में वो देख सकता है। फिर सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी है वो पहले 10 साल हुआ करती थी, ड्राफ्ट में कहा जा रहा है कि इसको परपेचुअल कर दे, हमेशा के लिए कर दे। तीसरा है जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पावर ऑफ रिवीजन कि मान के चलिए पिक्चर रिलीज होने के बाद भी उसको आप रिवाइज कर सकें, उसको अगर आप बाद में सेंसर करना चाहें तो वो कर सकें। और आखिरी है फिल्म पायरेसी के ऊपर। आपने अक्सर देखा होगा तमिल रॉकर्स या फिर इस तरीके के बहुत से पायरेटिंग ग्रुप्स हैं, ये क्या करते हैं जनरली पायरेट करके अपना जो भी टॉकीज प्रिंट निकाल देंगे या फिर इंटरनेट पे रिलीज कर देते हैं। अब इससे एक तरफ जो फिल्म प्रोड्यूसर है, जो फिल्म इंडस्ट्री है, उसको नुकसान हो रहा है और दूसरी तरफ गवर्नमेंट को भी नुकसान होता है रेवेन्यू के फॉर्म में। इन दोनों चीज़ों को रोकने के लिए ये कदम उठाने की बात करी गई इस ड्राफ्ट में, फिल्म पायरेसी को रोकने के लिए। इसके ऊपर कुछ कमिटीज़ भी बनी है, जैसे श्याम बेनेगल कमेटी बनी थी, इन्होंने रिकमेंड किया था कि जो ओनर का है पूरा राइट ओनर का होना चाहिए। साथ में इन्होंने कहा था जो इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस हैं, जो ग्लोबल, ग्लोबल प्रैक्टिसेस हैं, उनको हमें अपनाने की ज़रूरत है। तो ग्लोबल प्रैक्टिसेस को ऐड करने की बात करेगी। साथ ही मैंने कहा था कि जो कैटेगरी ऑफ रिस्ट्रिक्शन है वो प्रॉपरली डिफाइंड होना चाहिए, एक स्टैट्यूटरी वार्निंग देने की ज़रूरत है ताकि इन्फॉर्म्ड चॉइस ले पाए व्यूअर कि हमें ये पिक्चर देखनी है या नहीं देखनी, ऑडियंस को ये क्लियर होना चाहिए। आ जाती है बात इससे central board of film certification की। तो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि सिनेमेटोग्राफ, सिनेमेटोग्राफी एक्ट 1952 पे के सेक्शन 3 में बनाई गई थी। इसका काम है प्रायर एग्जामिनेशन करना, एडवांस में एग्जामिनेशन करना जो भी पिक्चरें बनाई जा रही है उनका, बेस्ड ऑन द गाइडलाइंस जो 1952 का एक्ट है उसके जो रूल्स हैं, उसके गाइडलाइंस है, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की जो 1991 की गाइडलाइंस है उस हिसाब से, और उस बेसिस पे पिक्चर को रिलीज करना है, पब्लिक एग्जीबिशन के लिए तैयार करना है या नहीं करना है। कभी-कभी वो कहते हैं कि इसमें आपको कुछ कट्स करने पड़ेंगे, कुछ मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे, उसके बाद ही आप उसको रिलीज कर सकते हैं। कुछ कुछ सर्कमस्टांसेस में वो प्रोहिबिट भी कर देते हैं रिलीज करना। बहुत सी ऐसी पिक्चर्स हैं जो बैन है India में, तो उसके भी बहुत सारे अलग-अलग कारण रहे हैं जिसकी वजह से उनको बैन कर दिया जाता है, और ये सारा काम जो है वो central board of film certification का होता है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.